हेलो व्यूअर्स, आज आपके लिए एक छोटा सा टॉपिक लेके आया हूँ south Asian federation से रिलेटेड, यानी कि अब south Asian games से ये जाना जाता है, जो कि पहले south Asian federation games के नाम से जाना जाता था। और ये एक मल्टी स्पोर्ट इवेंट है जो कि साउथ एशिया के जो कंट्रीज़ हैं, सेवन कंट्रीज़ हैं, उनके एथलीट्स इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। और जो गवर्निंग बॉडी बॉडी है साउथ एशिया ओलंपिक काउंसिल की, ये कब फॉर्म्ड हुई थी? 1983 में। 1983 में ये फॉर्म की गई थी। 1983 में ये फॉर्म हुई थी। और फर्स्ट इवेंट जो है वो इसका काठमांडू यानी कि नेपाल में इसका हुआ था। और जो नेक्स्ट इवेंट है वो होगा लाहौर पाकिस्तान में 2023 में। पहले तो और इसका जो मोटो है, मोटो इन गेम्स का पीस, प्रॉस्पेरिटी एंड प्रोग्रेस जो है इसका south Asian games का मोटो है। तो आगे बढ़ते हैं। उन्नीस सौ चौरासी से लेकर उन्नीस सौ सतासी तक, नाइनटीन एटी सेवन तक जो गेम्स हर साल होती रही हैं, सिर्फ 1986 को लेकर, क्योंकि इस दिन नाइनटीन एटी सिक्स को क्या था कि ये एक कॉमनवेल्थ का ईयर था इसलिए, और एशियन गेम्स का ये ईयर था इसलिए ये गेम्स नहीं हुई थी इस साल। फिर नाइनटीन एटी सेवन के आगे ये गेम्स जो हैं हर साल अब होती हैं, हर दो साल में एक बार एक गेम्स होती हैं। और South Asian Olympic South Asian Olympic Council की बात की जाए तो इसमें सेवन कंट्रीज़ हैं टोटल, कि आप देख सकते हैं सेवन मेंबर्स हैं, Bangladesh, Bhutan, India, Maldives, Nepal, Pakistan and Sri Lanka. तो ये हैं। इसके रिलेटेड भी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कितनी कंट्रीज़ हैं, तो सेवन कंट्रीज़ हैं, तो ये आप बता सकते हैं। और इसके साथ इसके साथ ये बात करेंगे हम अगर तो इसमें अफ़गानिस्तान ने भी इसमें पार्टिसिपेशन की थी 2004 में। 2004 में अफ़गानिस्तान ने पार्टिसिपेट किया था।
और ये 2000 से लेकर और इसने फिर लास्ट टाइम जो अफ़गानिस्तान ने जो पार्टिसिपेट किया था लास्ट टाइम वो 2016 है। 2016 में पार्टिसिपेट करके अफ़गानिस्तान ने साउथ एशियन ओलंपिक काउंसिल को छोड़ दिया था। तो व्यूअर्स, ये थी south Asian federation के बारे में पूरी जानकारी, जिन्हें कि आजकल south Asian games के नाम से जाना जाता है। तो इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो ज़रूर कर लें। So thanks for the watching. जय हिंद, जय भारत।